दोस्तो हाजरें एक हो रिपोर्ट लाके चैनल रितेश लखी अन्पलग दी मेरी आज दी ए रिपोर्ट बहुत ही मतपूरण है क्योंकि बहुत वड़ा खुलासा में आज इस रिपोर्ट दे विच करन जा रहे हैं हाँ हुण तो कुछ केंटे पहला यानि की 11 सितंबर दी शाम चंडीगर दे सेक्टर दस दी एक कोठी दे विच होया ग्रिनेड हमला एक हैंड ग्रिनेड दा तमाका जिस बिच निशाना बनाया जाना सी पंजाब पुलस दे एक सापका अफसर जोकि सुपरिंटेंडेंड आफ पु इस नो सेक्टर दस दे एस वी वी आईपी इलाके दे विच एडी जुर्त देनाल इना खुराफाती अंसरा ने क्यों ते किमे निशाना बनाया इस दी बैक्गराउंड समझन दी कोशिश करांगे कि उतके दोस्तों मुद्दा एही नहीं है कि पंजाब पुलस दा एक सापक पुलस अफसर रेडिकल्स दे निशानने होते सी मुद्दा एभी नहीं है कि चंडीगर दे वी वी आईपी इलाके दे विचे तमाका होया मुद्दा एह है कि इस अफसर नो निशानना बनाया जा रहा है उस दिया कोशिशा कीतिया जा रही है ने इस चीज दे मतलग इपन तिन या चार इंटेलिजेंस इंपूट्स पिछले डेड़ दो साला दोरान उपर चुकिया सन एस केस दे विच यानि कि ऐसे अफसर नो निशानना बनाया जान दी नियत दे नाल जेडे हमला वरानू अमेरिका बेस्ट गैंक्स्टर हैपी पाशिया ने पिछले कई सा आज तो कई महीने पहला गिरफ्तार कीता जा चुका सी लेकिन एस दे बावजूद चंडीगर दे विच एस हिमाकत परे हमले नू इना अंसरा ने अंजाम दिता तो दोस्तो आज एस रिपोर्ट दी सब तो बटी जानकारी एह है कि चंडीगर दे सेक्टर दास दे विच पांसो पज़त्तर नंबर कोटी उत्ते जड़ा हैंड गिरिनेट सिट्टे आ गया ओस दे विच टार्गेट सी जसकीरस सिंग चैहल नादा रेटायर्ट आज एस रिपोर्ट विच गालापा जसकीरस सिंग चैहल दे पशौकरते भी करनी हैं नकोदर बेद भी मामलियां तो बाद जड़ी गोलियां पुलस ने चलाईयां उस विच होईयां मौतां ते खास तौरते हर्मिंदर सिंग ना दे औल इंडिया सीख स्टूटेंट फेड जनी कि खाल सा कॉलेज दे परदान नू किमे मारा गया ओस दा भी जिकर कारना हैं ते गाले भी कारनी हैं कि पिछले डेड़ दोवा सालना दोरान जसकीरस सिंग चाहल नू निशाना बनाये जान दी कोशिश हर्विंदर सिंग रिंदा अते हैपी पशिया मॉडियूल किमे क करता प्या है दोस्तों इस रिपोर्ट विच काफी जानकारी है लेकिन सब तो पहला आपा चंडीगर्दी इस कटना उते नजर सानी कर देयां चंडीगर्दी विच हुंदा की है 555 नंबर कोठी जिते मन्या जानता है कि जस्कीरज सिंग चहल आज तो कुछ महीने पहला तक रह रहा सी चहल नू लेके पिछले कई महीने तो इस त्रीके दियां काफी इंटेंसिव खुफिया इंपुट्स मिल रही हैं सान गिरफतारियां भी हो रही हैं सन लेकिन इस ते बावजूद उस नू टार्गेट कीता गया एक वक्री गाल है जो एस वक्त की जानकारी है जो की चंडीगर्ड पुलस वलनों जो की पुलस दे सूतरा मलनों अजे तक जारी कीती गई है उस विच ए दस्या गया है कि एस वारदात देवेच नाता जसकीरत चहल निशानना बन सकया ते नहीं किसी दा जानी माली नुकसान होया सो हैंड ग्रेंड हमला जड़ा होंदा है ओके में होंदा है सब तो हरानी दी गाल एसी कि वक्त वादी अंसरा दे इशारे उत्ते दैशत गर्दी दी एस वारदात नु अंजाम देन आए ए नौजवान जिना दियां तस्वीरां ते ओना दा वीडियो आजे इस रिपोर्ट विच मैं थो नु दखामांगा इना नौजवाना वल्लों थ्री विल्लर दे वेचे काटो रिक्षा दे वेचे बैटके एस वारदात नु अंजाम दिता गया चंडिगर दे सेक्टर दास दे इस कोठी दे बाहरे लोग पहुंच देने आटो नु रोक देने उस तो बाद ए वेडे विच सिट्टे आ जानदा है ग्रिनेट सुटन वालेयां दा अंदाजा एसी की एस कोठी दे वेडे विच जसकीरत चाहल खुद बैठा है उस नु निशाना बना के ही एस हैंड ग्रिनेड नु लॉब किता गया यानि कि सुट्टे आ गया लेकिन पुलस दे मुताब जसकीरत सिंग चाहल इस कोठी नु कई महीने पहला ही खाली करके जा चुका है जसकीरत सिंग चाहल दी जिंदगी नु खत्रा है एस ची नु लेके जेडियां भी इन्पुट रिकोर्ट्स मिलिया असान उस तो बाद बनने आ जानदा है कि उस नु तिन पीस सो आज तो कई म अजे तक दे ऑफिशल जेडी जानकारी है उस मताबग केसे भी व्यक्ती नु कोई भी नुकसान एस ग्रिनेट हमले दे बिच नहीं होया तो इना हमलावरा ने हैंड ग्रिनेट सिट या कोठी दे वेडे दे अंदर उस तो बाद एक आटो दे बिच उसी आटो जिस विचे अजाम देन ली आए उसे दे विच बैटके फरार हो गए जिस तो बाद CCTV कैमरास दे विच उना दियां गतिवी दियां उना दे पजड़ दियां वीडियोस कैप्चर होई यां वेख्या जा सकता कि तमाग के तो बाद ए लोग आटो वी जदो निकल रहे सी उस वक्त एक लाक्या दे विच बहुती साफ CCTV तस्वीरां सामने आयाने दोस्तों जिडियां तस्वीरां इस वक्त में थोटी नजर कारता पे आहां ए इना हमलावरा दिये हैं गिये ने समझाए जा सकता है कि पॉसिबली ए तिन हमलावर सन आटो रिक्षा चालक दे नाल दो होर व्यक्त सन लेकिन इस बारे ऐसी पक्की जानकारी नहीं दा सकते लेकिन दो हमलावरा दियां तस्वीरां जो की काले रंग दे कपड़े पाए हो इस सन उन्हों दे चेहरे साफ नजर आ सकते ने तुसी देख सकते हो कि इना हमलावरा ने अपने चेहरे आनो भी ट्रक्टाकना मुनास दे केड़े सेक्टर्स दे विच्चों हो सकते ने लेकिन तुसी इना दिया तस्वीरा नो वेखो ते इकजे ही वीडियो क्लिप भी थोड़ी नजर करांगा जिस देवे चंडी गड़ दे वेचे एस वारदात नो अंजाम देन तो बाग ए दो हमलावर क्योंकि दो हमलावर बिना किसे डार दे, खौफ दे, निकल दे होई वेख्या जा सकता है। काम्याब रहने। दोस्तो हुन आपा उस बैकग्राउंड ते आवाँगे। आज तो कई महीने पहला, अक्तूबर लगभाग एक साल पहला, अक्तूबर दो हजार तई दे वेच मोहाली पुलिस दे स्टेट स्पेशल ऑपरेशन सेल्व नो एक F.I.R. दर्ज किती जा दी है। F.I.R. नंबर सी 18 ते एस F.I.R. नू दर्ज करन्दा सबब एसे सुप्रिंटेंडेंडेंट आफ पुलिस यानि की पंजाब पुलिस दे रिटाइड एस्पी जस्कीरस सिंग चाहल नू टार्गेट करन्दा ओ मनसूब असी जिसनू लेके अमेरिका दे बीच बैठा गैंक्स्टर हैपी पशिया जो की हर्विंदर सिंग रिंदा दे नाल राल के काम करता है। गैंक्स्टर टरंड आतवादी हैपी पाशिया जसकीरत चहल नू टार्गेट कार रहा है जिसने दो अपने क्रिमिनल एस वारदात नू जाम देन लई महाली चंडिगर दे इलाके विच पेजे एना दे नासी बिकरम जीज सिंग राजा अते बावा सिंग उन दो हैं बटाला आते मजीथा दे रहन वाले सन लेकिन इना बारे खूफिया जानकारी जिमें ही नशर होई उस तो बाद इंटरसेप्ट कारके इना नू गिरफतार कार ले जानदा है आज दी तरीक दे विच बिकरम जीज सिंग राजा अते बावा सिंग दो हैं पंजाब दियां जेला उते ही पंजाब पुलस इना लोका नू ट्रैक कार पाई बावा अते राजा तो हानू गिरफतार कार ले गया इंटरसेप्ट कार ले गया जसकीरत सिंग चाहल दे खिलाफ खोन वाला पहला हमला नाकाम्याब हो गया मन्या ये जानदा कि ओस वक्त चाहल सेक्टर दास दी इ जसकीरत चाहलोती होएगा इस हमले तो बाद जदो F.I.R. नंबर 18 दे नाल इस अटाइक दा लिंक जुड़ेया उस्तो बाद हैपी पाशिया दे नाल मैं संपर्क स्थापत करन दी कोशिश कीती जिस विच मैं कुछी कैंटें दे विच काम्याब होया दोस्तों मैं तो पुलस दे एक अजे है ऑपरेशन जिस विच संदीब शेरा एक इनफॉर्मन्ट दी पूमिका दे विच सी उसनू फड़के बेदर दी दिनाल कतल करता गया इनफाक्ट एक अजेहा ऑपरेशन सी जो की पुलस दी लापरवाही दे कारण एस संदीब शेरा ना दे विच्टी दी मौत दा कारण बनेया जिस दी जिम्मेबारी सोशल मीडिया उत्ते हैपी पाशिया वल्लों लई गई सी एपहला मौका सी जदों अंडर वर्ल्ड दे व गलबाद मेरी हुई जिस भी नंबर कोडिनेट उत्ते मेरी गलबाद हुई उसे कोडिनेट उत्ते मैं हैपी पाशिया नो दौड़ा संपरकरन दी कोशिश की थी घलLYकि मेरिया कॉल दा कोई जवाब नहीं दितता गया लेकिन कुछ ही देर बाद हैपी पाशिया दा मैंनू दुबारा कॉलांदा है जिस तो बाद मैं हैपी पाश्या तो ये जानकारी पुछना है कि जनरीगर दे सेक्टर दास दे इस हैंड ग्रिनेट हमले दे विच थोड़ी की पूमिका है थोड़ा की हाथ है क्योंकि जे आपा अक्तूबर दो हजार तैई दी उस F.I.R. नू वेख हैपी पाश्या ते नल होई उस विच एस चीज दी तस्दीक किती कि जड़े हमलावर पेजे गए चेड़ी कर दे सेक्टर दास दी कोठी दे विच ए हमलावर हरविंदर सिंग रिंदे अते हैपी पाश्ये बल्नों ही पेजे गए ने यानि कि एस चीज नू कुरोबरेट ख ते गालबात दोरान एस चीज दी क्लारिटी नई सी कि ए हमला कामयाब होया है या नई एस चीज दी कन्विक्षन मैंनों उस दी गल्ला बातना दे बिच सुनाई दित्ती समझ बिच आई वह मैसूस कर रहा है सी कि जसकीर सिंग चाहल एस सेक्टर दास दी कोठी विच ओस व पिच नहीं होया ते कई महीने पहला ही इंटेलिजेंस खुफिया जानकारियां दे लगातार बाहर आण दे सिलसले तो बाग जसकीर सिंग चाहल एस कोठी नू छड़के कई महीने पहला ही जा चुका है तो चंडिगण विक्षे हुए एस ग्रेनेड हमले दे पिच्छे की म मकसद सी एचीज हुन साफ हो चुकी है कोई दोविदा कोई संसा नहीं बचा है कि निशाना जसकीर सिंग चैहल सी अते निशाना बनाण वाले यानि की हमला करन वाले अपरादिक अंसर सन गैंक्स्टर टर्न टेर्रिस्ट हैपी पाशिया अते हरविंदर सिंग रिंदा था दो मॉड्यूल जो कि अमेरिका ते पाकिस्तान तो बैटके इना वारदातानों अंजाम दोआना चार आसी दोस्तों एथे एवी तो नो दासना जरूरी है कि हैपी पाशिया ने मेरे नाल होई गालबात दे विच एवी जिकर कीता कि एस हैंड ग्रेनेट दी कटना तो पहला चार वार कोशिशां उना दे एस करिमिनल गैंग वलनों कीतियां गईया ने चाहलनों निशानना बनाड़ दियां यानि कि इस तो पहला उस F.I.R. नबर 18 जिस विच बिकरम जी सिंग राजा आते बावा सिंग दी गिरफतारी होई सी उस तो इलावा भी कई कोशियां कीतिय गयां यां ते एसे तरीके दियां इंटैलिजेंस खुफिया इंपूट्स पिछले कुछ महीनिया दौरान लगातार मिल दियां रहियां ने दोस्तो एथे समझना है जरूरी है अपा क्लियर हो चुकियां कि हमला की सी किस पलनों कराया जाना सी कौन टार्गेट सी लेकिन एस हमले दे पिछे दी वजा की सी आखिर सुपरिटेंडेंट आफ पुलिस रेटायर जस्कीर सिंग चैहल दी पूमी का किस कांड़ दे बिच क अफते दोरान साका नकोदर जिते श्री गुर्गंद साहब जी दियां पांज बीडा दियां होईयां बेद मियां दे मामलें तो बाज जिडाक अटना करम उब्रेया उस विच पुलिस गोडी बारी दे विच चार नौजवाना दी मौत हुंदी है दो फरवरी अते चार फर परी दरम्यान एक अटना करम 1986 दे विच चुनता है ज़तों पंजाब इच सरकार सी सुजीद सिंग बरनाला दी हुना पा सारे जान दी कि नकोदर कांट दे विच चार नौजवान जिना दे विच हरविंदर सिंग, रविंदर सिंग, चिल्मन सिंग अते बल्दीर सिंग नकोदर कांट दुरान इना चार नौजवाना दी पुलस गोली बारी दे विच हुई, मौतान दे नाल एस चंडिगर दी हैंड ग्रिनेट काटना दा लिंक जुड़ता है जसकीरत सिंग चाहल दे जरिये नकोदर विखे बेदमिया अते गोली कांट दा और पूरा दा पूरा इलाका एरिया जो कि एपी सेंटर सी ओसदा ततकाली स्टेशन हाउस आफिसर यानि ऐसे चो होर कोई नहीं बलकी जसकीरत सिंग चाहल ही सी एदस्या जानता है पंजाब हुमिन राइट्स पहला पार्ट दा विदान सबा दे बिच दिस्या ओस नूर रिजिस्टर कीता गया लेकिन आज तक एस साफ नहीं हो पाया कि गुर्णाम सिंग कमीशन दी रिपोर्ट दा दूसरा पाक किते है यानि कि ओस कांट दे बिच इनसाफ नहीं हो पाया है उन दोस्तों ततकाली खालसा कॉलेज आते ओल इंडिया सिक स्टूडेंट फेडरेशन दा लोकल कर्मीनर सी ते मन्याई जानदा कि ओस वक जदो नौजवाना दे तरने मुजारे होया कर दे सी एक नौजवान दी पग उतरवान दे मामले दे वेच एक बहुती जबरदस मुजारा खालसा कॉलेज विखे होया सी ए मैं उनिस्टूडेंट फेडरेशन दे नौजवाना आते स्टूडेंट्स तो एस विद्यार्थी दी पाग उतरवान दे मामले दे वेच पबलिकली माफी मांगनी पई सी तो जदो नकोददर दी एक अटना हों दी है यानि कि 2 फरबरी उनिस्टूचासी तो लेके 4 फरबरी 1986 दा कटना करम जिस दोरान शिरीगरु गरंच साहब जीदियां होई यां बेद मियां तो बाद लोग अठे हो जन्दे ने मुजारा हो रहा होंता है फिर कूत तनादा महौल भी इलाके दे विच बढ़या होंता है उस वक्ति कजेहा समा आया जदो पीड पारिंग शुरू करती गई हुन्मन्या ए जान्दा है कि मारे गए इना चार नौजवाना दे विच्चो जिड़े तिन सी रविंदर चिल्मन अते बलदीर सिंग एना दी मौत ता उस पुलस गोली बारी दे विच होई लेकिन हर्मिंदर सिंग जो कि फेडरेशन दा एक कार कुन सी कन्वीनर सी ओ उस गोली बारी दे विच नहीं मारे आ जान्दा इन फैक्ट ओ उस मौका है वारदा तो पाज़िदा है पुलस वाले उस दा पिच्छा कारदे ने एक आरे दे कंपाउंड दे विच वड़न दे विच उकामया भूंदा है पर थाक दर्शियां ते ओस वक्त जड़े लोग आसपास सन उना वनों ए चीज नू देख्या गया थे रिकॉर्ड ते ले आन दियां कोश्या भी होई यां जो कि कमिशना दियां रिपोर्टा दे विच दब के रह गयां उना मुताबक कटना ए होई सी कि हर्मिंदर सिंग जो कि आरे दी इस कंपाउंड दे विच बाड़ चुका सी उसनों कुछ मौके दे पुलस अफसरा ने आरे तो फड़ के बाहर कर दया थे उस दौरान दस्या जानता है कि पॉइंट ब्लैंक रेंज तो उस दे मू दे बहुती नेडे राके पिस्तॉल देना गोलियां चलाईयां गईयां बात दे विच हर् अफसरवलनों अपनी सर्विस रिवालबर देनाल गोली ओशनों पॉइंट ब्लैंक रेंज दोस्ते मू दे बिच मारन कारण होई तो एव बैक्गराउंड सी जिस कारण जसकीरत सिंग चाहल दी पुमिका हर्मिंदर सिंग मुर्डर केस दे बिच सामने आंदी है इलजाम ल रान देनाली कौदा देन तो बाद वापस उस्ते तो हटाया ओ तवकाली समय दे स्सपी मुहम्मद इजहार आलम स्वरन सिंग को उटना आते जसकीरत सिंग चाहल बरगे बहुत से जेहे अफसरसन जेडे अफसरादी पुमिकानू लेके सवाल उठ दे रहे ते जसकीरत सिंग चाहल नू निशानना बनाये जान दी कवाय देविच ही सेक्टर दास चंडीगर दी इस कोठी देविच ओ ग्रेनेड सिटे आ गया तो दोस्तो एव पूरी दी पूरी बैक्गराउंड सी इस रिपोर्ट दे जरीए आई होब कि बहुत सी चीजां थो नू सुरक्या एजनसियां बहुती छेती इना हमलावरानू इना शरार्ती अंसरानू काबू करन देविच काम्याब रेंड गियां फिलहाल सुरक्या थे जाज एजनसियां इना हमलावरान दी शिनाक थे इना दी पच्छान बारे जेड़ी वी जानकारी हासल करन दियां कोशिश पिछले कई कंटेयां तो कार्णियां ने उस मताबक मुल्नियां जिडियां लीड्स मिल रहे हैं ने इना दा जड़ा समंद है अजनाला डेरा बाबा नानक अमरिसर दिहाती रमदास एक उच इलाके ने जिते हैपी पाशिया बतौर एक करिमिनल बतौर एक गैंग्स्टर काफ सक्दे ने तो पुलस दी सुरख्य जंसियां दी जाँच पड़ताल इस वक्त जारी है और वी होप ताट इस अमेटर ऑफ टाइम बिफोर इस अटैकर्स आर नैब्ड दोस्तों जान दे जान दे अपाँ एस सारी दी सारी वारदात इना हमलावरा इना खुराफाती अंसरा इना वलनों जड़ी दैशतगर दी मचान दी कोशिश चंडिकर्द बिच कीती गे उसनों आपा एक मिनट्टे साइट ते राखने हां लेकिन जे आपा गाल करिये साका नकोदर दी मैलागलाग रिपोर्ट्स बना चुका जे गुर्णाम सिंग कमीशन दी को इनक्वारी होई जिसने फरवरी 1986 दी इस कटना दे विच अपनी रिपोर्ट मार्च दे आखरी हफ्ते 1986 दे दर्ज कारती सी ओसनों विदान सबा उत्ते लियान विच 15-16 साल दा समा लग गया ते ओस तो बाद भी रिपोर्ट दा इक ही हिस्सा समने आ पाया जिस रिपोर्ट दे हिस्से बिच पुलस ते प्रशासनिक अधिकारियां दी पूमी का अबारे असलियत भयान कीती गई सी ओस रिपोर्ट नू विदान सबा दे रिकॉर्ड चो गायब करता गया ए साड़े पंजाब सुबिलिक बहुत वड़ी ट्रास्दी भी है ते विदान सबा दी अपनी कारशेलियू ते बड़ा वड़ा सवाल चुकन वाली गाल सी लेकिन हुन सवाले खड़ा होंदा है कि जदो साला साला दहा क्यां दहा क्यां असी बनाए गए कमिशन ऑफ इंकॉरी इंदिया रिपोर्ट नू विदान सबामा दे विच एस तरीक के देनाल खुर्द बुर्द होंदा फिर उना हलाता दे विच इंसाफ दे तकाजे दी गाल करना नया दी गाल करना किस हद तक तरक संगत बच दाए सो जेहें माडियां मिसालना ही एक कारन दे सबाब बंदिया ने अजेहे रैडिकल्स शरारती अंसरावलनों अपनी अपरादिक अपनी हिंसक वारदाता नू लेजिटिमेसी परदान करन दा सो सिस्टमिक जड़ा साथा फेलियर इंस्टिचूशनल फेलियर जिस उते साथे सियासत दाना ने दहाक्यां दहाक्यां उते गाल नी किती उना विश्यानू चक्यानी ओ फिर एस तरीके दिया वारदाता विच्च सामने आंदे ने बेशे कोई जाननी नुखसान नहीं ते टार्गेटेट किलिंग्स अजे भी कजे हाँ मनसूबा है जिस तो पंजाब ते हुन इस केज दे बिच ता के अंदर शासत प्रदेश यानि की यूटी चंडिकर जिसनों पंजाब नालों जादा महफूज मनने जानदा सी ओवी हुन सुरख्यत नहीं बचा है सो आज इस रिपोर्ट तो मैं अथी रोकांगा ते अपनी अगली रिपोर्ट दे विच गाल करांगे और आप खतरनाक मनसूबें अदा जोकि सत समंदर पार अमेरिका ते कैनेडा दे विच मीडिया दी मदद देनाल प्लान किते जारे ने इक जे हा मनसूबा ते इरादा जिस तहद निशाने उत्ते रख्या जाना है पंजाब पुलस दे कई सापका पुलस अफ्सरानू और पूरा दा पुरा ओप्रेशन बाकाइदा एक ना तो सोचया समझया उलिक्या अते अंजाम दिता जा रहे है एस दी गाल आप आपनी आज इस रिपोर्ट मिच मैंनू अत्ती जाज़ देओ बहुत बहुत तानवाद शुक्रिया इको रिपोर्ट लेके छेती मिलांगे बहुत बहुत तानवाद